नमस्कार दोस्तों स्वागताब सभी लोग का इंडियन फ्लाइंग के आज की इस नए वीडियो में फ्रेंट्स हो जाना की तरह हम फिर से आप सभी लोग के लिए एरलाइन्स और ट्रेवल से जूरी हुई कुछ बहुत जरूरी और काम की अपडेट लेकर आचुके हैं तो ब सभी लोगों के लिए यहां पर डब्लियोक की तिरफ से जो अपडेट सामने रही है उसके नुसार डब्लिय WIL्यों को अप्रूल अप 26 अक्टूबर को दे सकती है एक दोस्तों यह एक बुरी खबर है क्योंकि WHO की तरफ से approval को vaccine को सितंबर महीने में ही मिलने वाले थी लेकिन यहाँ पर लगातार हो रही देरियों के कारण आम लोगों को काफ़ यदा problem का सामना करना पड़ रहा है आपको बतादे कि भारत में जिन लोगों ने भी co vaccine लगवाय हुआ है और दूसरे देशों में travel करके जा रहे हैं ऐसे सबी लोगों को दूसरे देशों में जाने के बाद वहाँ पर quarantine में रहना पड़ रहा है यहाँ पर जो last update WHO की तरफ से आई थी WHO इस vaccine का approval जो है सितंबर महीने में देने वाला था बाद में इसको approval October के first week में मिलने वाला था लेकिन finally अब यह approval जाकर जो है October महीने के last week में मिलने जा रहा है अभी देखना रहता है कि क्या October महीने के last week में भी यह approval मिल पाता है या फिर WHO इसको लेकर एक नई डेट दे देता है Friends, अगली अपडेट यहाँ पर Air India से जान लेते हैं आपको जादी कि Air India को लेकर यहाँ पर कई media channels में reporting करके बताई जा रही है कि Air India जो है इतना ज़्यादा losses कर रही थी कि एक दिन में भारत सरकार को 20 करोड रूपे देने पड़ते थे ताकि Air India successfully अपनी फ्लाइटों को ऑपरेट कर सके जी दोस्तों आप यहाँ पर यह Live Mint की रिपोर्ट देख सकते हैं जहाँ पर बताए गया है कि Air India के लिए भारत सरकार जो है एक दिन में 20 करोड रूपे खर्च करती थी ताकि Air India अपनी फ्लाइटों को ऑपरेट कर सके यहाँ पर भारत सरकार Air India को बेचने की कोशिस हैं काफी लंबे समय से कर रही थी लेकिन फाइनली आप जाकर Air India को टाटा गुरूप ने परचेज कर लिया है आपको बढ़ा दे कि Air India को सकसेसफूली टाटा गुरूप को दिसंबर महीने तक सौप दिया जाएगा अभी भी Air India जो है भारत सरकार के पास ही है और जितने भी Air India के फ्लाइटे ओपरेट हो रही है वो भारत सरकार के अंडर में ही ओपरेट की जा रही है यहाँ पर कई सारे जानकार को कहना है कि Air India एक बार टाटा गुरूप के पास वापस चली आती है तो फिर दुबारा से Air India अपनी पुरानी पहचान बना पाएगी आपके बादा दे कि Air India एक समय में दुनिया की सबसे बेस्ट एरलाइन्स कंपनियों में से एक एरलाइन्स कंपनी मानी जाती थी फ्रेंट्स अगली अपडेट यहाँ पर स्पाइजेट से आ रही है इस पाइजेट जो है दिल्ली से तिरुपती के लिए अपनी नई फ्लाइटों की सुरुआत कर रही है इन फ्लाइटों का उधगाटन भारत के सिविल एवेशन मिनिस्टर जोतिर्या सिंधे की तरफ से किया गया है जहाँ पर उन्होंने बर्चुली इस फ्लाइट का उधगाटन किया है आपको अध़ादी की सुरुआत में इन फ्लाइटों को सब्ता में तीन दिन ओपरेट किया जाएगा और 31 अक्टूबर के बाद दिल्ली से तिरुपती के लिए इन फ्लाइटों की संख्या को बढ़ा कर चार कर दिया जाएगा फ्रेंट्स आगे बढ़ते हैं और आपके साथ ये फोटो सेर करना चाहेंगे जो कि इन्टरनेट पर इस समय काफी जादा वाइरल हो रहा है आप यहाँ पर देख सकते हैं एक छोटी सी बच्ची सिक्योर्टी गार्ट से परमिसन मांग रही है कि वो अपनी आंटी को मिल सके और एक बार उनको गले लगा सके आपको बता दे कि यह जो फोटो है इस समय इंटरनेट पर काफी जादा वाइरल हो रहा है जहाँ पर इस छोटी सी बच्ची को दिखाया जा रहा है कि कैसे यह एक सिक्योर्टी गार्ट से परमिसन मांग रही है कि यह अपनी आंटी से एक बार दुबारा से मिल सके आपको बता दे कि इस छोटी बच्ची की वीडियो को अब तक 6 लाग से जादा लोगों ने देख लिया है इसके लिए अगली अपडेट एर इंडिय की फ्लाइटो को लेकर आ रही है एर इंडिया यहाँ पर 1 नौमबर से कोलंबो से दिल्ली के लिए कोलंबो से चन्ने के लिए अपनी नई फ्लाइटो की लिस्ट लेकर आ चुकी है यदि आप इस समय सिलंका के लिए ट्रेवल करके जाना चाते हैं तो आपको बता दे कि सिलंका की गौवर्मेंट ने को वैक्सिन को अपरूबल दिया हुआ है आपने यदि भारत की कोविट सिल्ड या फिर को वैक्सिन इन में से कोई सी भी वैक्सिन लगवा है तो आप जो हैं सिलंका के लिए आसानी से ट्रेवल करके जा सकते हैं इसके लाव फ्रेंट से यदि आप फ्लाइट से ट्रेवल करने वाले हैं और सस्ती टिकट बुक करके कम से कम दोस्ते तीन हजार उपे बचाना चाते हैं तो gomyboss.com पर जा सकते हैं और वहां से अधी flight ticket book नहीं करी है तो हम यहाँ पर आपको suggest करेंगे कि एक बार आप आप जाकर flights का compare अवस्य ही कर लें